हेलो दोस्तों, good morning. Satpuda online classes में आपका स्वागत है। तो हमारा चैप्टर कौन सा चालू है इस समय में? थ्री phase induction motor, ठीक है। तो उसमें आज हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ने वाले हैं कि स्क्वायरल केज तथा स्लिप रिंग प्रेरण मोटर में डिफरेंस क्या है, है ना, अंतर दोनों में, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले जो हमारा स्क्वायरल केज मोटर होता है और स्लिप रिंग, है ना, इन दोनों में हम अंतर पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। तो पहले हम रोटर की संरचना पढ़ लेते हैं, है ना, कि इनके रोटर की संरचना कैसी होती है, आकृति कैसे होती है, ठीक है। तो इसमें जो रोटर रहता है तो उसमें क्या किया जाता है, चालक स्थापित किए जाते हैं, है ना, मतलब छड़ें स्थापित की जाती हैं चालक की, ठीक है, जो किसकी बनी होती हैं, या तो एल्युमिनियम की या तो कॉपर की बनी होती हैं, ठीक है, पीतल की बनी होती हैं, है ना। तो उसमें चालक स्थापित किए जाते हैं, जिन्हें क्या किया जाता है, एंड रिंग की सहायता से, है ना, वहाँ पे वेल्डिंग या ब्रेजिंग के द्वारा जोड़ा जाता है, ठीक है। लेकिन जो हमारा स्लिप रिंग मोटर होता है तो उसमें हम क्या करते हैं, रोटर में बाइंडिंग स्थापित करते हैं, ठीक है, खांचे रहते हैं, उस खांचे में हम बाइंडिंग करते हैं, ठीक है, इसीलिए इसका दूसरा नाम क्या होता है, बाउंड रोटर होता है, ठीक है। स्लिप रिंग मोटर में हम कौन सा रोटर यूज करते हैं, बाउंड रोटर प्रयोग करते हैं, ठीक है। अब ये जो स्क्वायरल केज मोटर होती है तो इसमें जो हमारा स्क्वायरल केज रोटर होता है, ठीक है, तो दो प्रकार का होता है, एक सिंगल केज होता है, एक डबल केज रोटर होता है, ठीक है। फिर इसके बाद इनके अगर हम मेंटेनेंस की बात करें तो मेंटेनेंस ये जो स्क्वायरल केज मोटर में जो हम रोटर लगाते हैं, ठीक है, तो इनका मेंटेनेंस कुछ नहीं रहता। क्यों नहीं रहता? क्योंकि उसमें छड़ी स्थापित कर देते हैं। और एक बार जब हम छड़ी स्थापित कर देते हैं तो है ना, ना उसमें क्या कहते हैं कार्बन ब्रश लगता, ना कम्यूटेटर लगता है ना, इसलिए उसमें कोई मेंटेनेंस का खर्चा नहीं आता है ना। तो इसका मेंटेनेंस का खर्चा कितना होता है, शून्य ही होता है। लेकिन जो हमारी स्लिप रिंग मोटर होती है, है ना, उसमें क्या करते हैं, उसके रोटर में हम बाइंडिंग भी करते हैं, ठीक है, और क्या कहते हैं कार्बन ब्रश भी कनेक्ट रहता है, है ना, और रेजिस्टेंस भी कनेक्ट रहते हैं, ठीक है, इसलिए इसका मेंटेनेंस का खर्चा क्या रहता है, ज़्यादा लगता है, ठीक है ना। तो जो स्लिप रिंग तथा ब्रुशों की अनुरक्षण की आवश्यकता क्या होती है, इसमें होती है, है ना। हालांकि जो हमारे औद्योगिक क्षेत्र होते हैं तो 95% हम किसका प्रयोग करते हैं, इसे स्क्वायरल केज रोटर का ही प्रयोग करते हैं, ठीक है। केवल 5% हम क्या करते हैं, स्लिप रिंग रोटर का प्रयोग, मतलब बाउंड रोटर का प्रयोग करते हैं, है ना, क्योंकि ये जो होता है तो इसका मेंटेनेंस बहुत ही कम रहता है, है ना, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि जो हमारी स्क्वायरल केज मोटर होती है, है ना, तो इसको चलाने के लिए हम किस किस स्टार्टर का प्रयोग करते हैं। तो हम ड्यूअल स्टार्टर का, ड्यूअल का पूरा नाम क्या होता है, डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर, ठीक है। अभी हम आगे पढ़ेंगे, है ना, सभी स्टार्टर्स के बारे में स्टेप बाय स्टेप। तो जैसे स्क्वायरल केज मोटर को चलाने के लिए हम ड्यूअल स्टार्टर का प्रयोग करते हैं, ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टर का प्रयोग करते हैं, स्टार डेल्टा स्टार्टर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। अब जैसे इनमें है ना, इनकी जैसे एचपी बढ़ती जाती है है ना, ठीक है, तो इनका अलग अलग हम क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं, ठीक है। लेकिन जो हमारा वाउंड रोटर है तो उसमें हम केवल थ्री फ़ेज़ रिहोस्टेट का ही प्रयोग करते हैं। किस स्टार्टर का प्रयोग करते हैं? थ्री फ़ेज़ रिहोस्टेड स्टार्टर का ही प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। अब अगर हम बात करें इनके स्टार्टिंग टार्क के बारे में, है ना, यहाँ से क्वेश्चन हमारे आते हैं, है ना, एक एक चीज़ हमें अच्छे से पढ़ना है। तो जैसे अगर हम स्क्वायरल के जो रोटर की बात करें, है ना, तो इसका स्टार्टिंग टार्क क्या होता है, निम्न होता है, ठीक है। लेकिन जो हमारा स्लिप रिंग रोटर, बाउंड रोटर होता है, तो इसका स्टार्टिंग टार्क क्या होता है, अति उच्च होता है ना, मतलब बहुत अच्छा होता है, ठीक है, इसका स्टार्टिंग टार्क, है ना। इसीलिए क्रेन और ये है ना, जहाँ पे उच्च स्टार्टिंग टार्क की ज़्यादा होती है तो हम इसी ये क्या कहते हैं मोटर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। किस मोटर का, स्लिप रिंग मोटर का, ठीक। अब अगर हम स्टार्टिंग करंट की बात करें तो इसमें स्टार्टिंग करंट क्या होती है, उच्च होती है, लेकिन इसमें क्या होती है, निम्न होती है, है ना। मतलब जो लोड धारा होती है उसकी पाँच गुना तक होती है, और ये कितना होती है, लोड धारा के केवल तीन गुना ही तक होती है, है ना। अब अगर हम बात करें कि इसका गति कैसे हम चेंज कर सकते हैं, गति परिवर्तन करना है ना, तो जो हमारी क्या कहते हैं डीसी मोटरें होती हैं तो उनका गति चेंज करना तो मतलब कठिन नहीं रहता है ना, बहुत ईजी रहता है। लेकिन जो हमारी एसी मोटरें होती हैं तो उनका गति चेंज करने में थोड़ी दिक्कत होती है, ठीक है। लेकिन जैसे इसका हम गति किस मेथड द्वारा चेंज कर सकते हैं, तो या तो पोल परिवर्तन करके, है ना, या थायरिस्टर या फ्रीक्वेंसी परिवर्तन के द्वारा, ठीक है, किया जा सकता जा सकता है, ठीक है। और ये जो हमारी squirrel slip ring induction motor होती है, इसमें हम कैसे कर सकते हैं, तो पोल परिवर्तन या बाह्य रोटर प्रतिरोध लगा के, ठीक है, है ना, रोटर रेजिस्टेंस के द्वारा, ठीक है। फिर इसके बाद थायरिस्टर होता है, फ्रिक्वेंसी परिवर्तन या कैस्केडिंग द्वारा संपन्न कर सकते हैं, ठीक है। अब अगर हम मूल्य की बात करें, है ना, कि मतलब कि जैसे लागत है ना, तो जो हमारी स्क्वायरल केज मोटर होती है तो ये कम मतलब कम में ही आ जाती है ना, लेकिन इसके क्या होती है, मतलब अपेक्षाकृत अधिक होता है, ठीक है। मतलब इसमें जैसे हमारी ये क्या स्क्वायरल केज मोटर जो होती है तो कॉस्टली कम होती है, है ना, लेकिन ये कॉस्टली ज़्यादा होती है, ठीक है, है ना, क्योंकि इसमें क्या रहते हैं कि, है ना, जैसे कम्यूटेटर, कार्बन ब्रश, ये सब, ठीक है, कनेक्ट रहते हैं, इस कारण क्या करते हैं, इसका मतलब कॉस्टली खर्चा ज़्यादा आ जाता है, है ना। अब अगर हम पावर फैक्टर की बात करें तो जो हमारी स्क्वायरल केज मोटर होती है इसका पावर फैक्टर कितना होता है, जीरो पॉइंट सेवन से जीरो पॉइंट एट तक होता है, लेकिन इसका पावर फैक्टर कितना होता है, जीरो पॉइंट एट से जीरो पॉइंट नाइन तक का होता है, है ना। अब अगर हम बात करें इसकी स्पीड, ठीक है, तो स्पीड क्या होती है, लगभग स्थिर रहती है, है ना, परंतु लोड पर कुछ घट जाती है, ठीक है। लेकिन जो हमारा स्लिप रिंग मोटर होती है तो इसमें लोड पर क्या होता है, अधिक घट जाती है, है ना, लोड पर क्या होती है, अधिक घट जाती है, ठीक है। अब अगर हम यूज की बात करें, ठीक है, कि जो हमारा स्क्वायरल केज मोटर होता है तो इसका यूज हम कहाँ कहाँ करते हैं, तो इसका यूज हम करते हैं जैसे निम्न प्रारंभिक टार्क की जहाँ पे हमें ज़रूरत है, है ना, उन मशीनों में करते हैं। और जो हमारी स्लिप रिंग मोटर होती है इसका प्रयोग कहाँ करते हैं, तो जैसे हमारे उच्च प्रारंभिक टार्क हो गया, है ना, जहाँ पे हमें हाई स्टार्टिंग टार्क की ज़रूरत रहती है तहाँ हम इसका प्रयोग करते हैं। फिर।